लव इन फाइनल चैनल में जोतिश सीरीज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है इसमें मैं आज आपको कुंडली के बारे में नहीं लेकिन पित्र पक्षर जो चल रहा है अभी इसके बारे में थोड़ा सा बताने जा रही हूँ वैसे आप लोग जानते हैं कि अश्वनी कृष्णपति पता से लेकर अमावस्या 15 दिन तक पित्र पक्षर माना जाता है जो कि पित्र पक्षर का मतलब है पिता तो इन 15 दिनों में लोग या आप सभी हम इनसान जो है अपने पित्रों या पूर्वजों को जल देते हैं और उनकी मिर्त्यू तिती पर पारवन श्राद करते हैं मिर्त्यू तिती ग्यात होनी चाहिए डेट नहीं तिती ठीक है पिता माता आदी पारिवारिक मिर्त्यों की मनिश्यों की मिर्त्यू के पस्चात उनकी त्रिप्ति के लिए जो भी श्रद्धा पूर्वक कार्म किया जाता है या काम किया जाता है उसे पित्र श्राद कहते है श्रद्धया इदम श्राधम इसका मतलब है जो श्रद्धा से किया जाए वही श्राध है भावार्त ये है कि प्रेत और पितर के निमित उनकी आत्मा की त्रप्ति के लिए श्रद्धा पुर्वक जो अर्पित किया जाए उसे श्राध कहते हैं और अगर हिंदु धर्म की बात करें तो हिंदु धर्म में माता पिता की सेवा को सबसे बड़ी पूजा माना गया है। इसलिए हिंदु धर्म शास्त्रों में पित्रों का उद्धार करने के लिए इस तरह से कर्मकांड बनाए गए हैं। तो अश्वनी कृष्ण प्रतिपदा से लेकर अमावस्या तक ब्रह्मांड की उर्जा तदा उस उर्जा के साथ वो जो भी एनरजी होती है वो पित्र प्राण प्रतिवी पर व्याप्त रहता है। कहते नहीं कि पित्र प्रतिवी पर आते हैं 15 दिन तो वो हमारे आसपास ही होते हैं और उनकी अच्छी यादें और उनका किया गया आपके लिए बलिदान वो सब आपको याद आता है और आपको उनके लिए रोज कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए। तो पित्र पक्ष भर में जो भी तरपन किया जाता है उससे वो पित्र प्राण अपने आप ही आप्यापित होता है। के लिए तयार हैं नहीं तो हम वो आत्मा फिर उपर ही बठकती रहती तो इसलिए ये धन्यवास सईद्या ग्रेटिट्यूड कहेंगे तो इस तरह से ये कहा जाता है। तो भारतिय धर्म गरंत जितने भी हैं जैसे कि आपका ये ले लिजे भरत के उसमें जताना के भरत कीनी दश गादर विधाना ये तुलसी रामायन में जो निर्मित है। तो उसमें यही है कि उन्होंने अपने पितादशरत के लिए जो पित्र रण चुकाया था वो सब कुछ यने कि महाभारत रामायन इस टाइम से ये चला आ रहा है। और सनातन धर्म तो एक तरह से धर्म क्या है वो तो एक साइंस है। हिंदू धर्म धर्म नहीं है वो एक साइंस है। तो वही साइंस अब पूरी दुनिया में spread अलड़ी हो चुकी है। लेकिन सब अपने-पने religion को कहते हैं धर्म बलकि हिंदू धर्म में ये सिखाया जाता है कि धर्म मिन्स कर्मा। जो भी आपका कर्म है वही आपका धर्म है। दूसरों की सेवा करना ये आपका धर्म है। पर्टिकुलर हिंदू धर्म एक धर्म नहीं है वह तो एक बहुत ही वास्ट चीज़ है। तो इसमें आपको बहुत उलजना नहीं चाहिए धर्मों में लेकिन हाँ पित्र के लिए तो सभी करते हैं। किसी भी धर्म में ले लिए चाहिए एंसेस्टरल हीलिंग कराते हैं या पित्र पक्ष में जो भी कुछ करवाते हैं। तो वह सारी चीज़ें बस आपके पिता की मिर्ट्यू करती थी आपको मालूम होनी चाहिए उसके बाद आप कर सकते हैं। सिर्फ पिता ही नहीं आते हैं। उसमें दादा भी आ जाते हैं। उनके फॉर फादर्स भी आ जाते हैं। तो वह सारी चीज़ें उसमें आती हैं। इवन माता पक्ष के पूरवज भी इसके अंतरगत आते हैं। तो ये पूरे 16 दिनों तक जिस ये आता है इसे पित्रपक्ष कहते हैं जिस तिथी को माता पिता का देहांत होता है उसी तिथी को पित्रपक्ष में उनका श्राद किया जाता है अब ये सब तो आपको मालूम ही है लेकिन जब पित्रपक्ष अगर श्राद नहीं किया जाता है बिल्कुल कुछ करते ही नहीं है याद ही नहीं करते है तो उससे क्या होता है कि परिवार में अशान्ती हो जाती है वंश वरिद्धी रुक जाती है बेटा है तो उसका बच्चाई नहीं होगा बेटियां है तो उनकी शादिया नहीं होती है हो जाती है तो तूट जाती है या ये पित्रदोश के लक्षन होते हैं और ये भी हो जाता है कि परिवार में किसी सद्धस्य की अचानक से काल मिर्ट्य जिसे कहते हैं वो हो जाती है तो ऐसे में आपको पवित्र स्थान तो बहुत सारे हैं जैसे गया है गया भी बहुत अच्छा स्थान है तो वहां अगर आप आप तरपन करते हैं तो बहुत अची बात है और इसी तरह से आप डेली श्राद भी कर सकते हैं क्योंकि यम स्मृत्ति जो है न उसमें पांच परकार के श्रादों का वर्णन मिलता है जैसे कि नित्य श्राद, नेमितिक श्राद, कामे श्राद, जो कि कामना से कि मेरी कुछ का कामे श्राद, वर्द्धी श्राद और पारवन श्राद के नाम से जाना जाता है तो नित्य श्राद है, नेमितिक श्राद है जिसमें कि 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 मित्ति हो जाने पर दशाह, एका दशाह परू करते हैं कामे श्राद वो होता है जिसमें किसी कामना से किया जाता है वर्द्धी श पूर्वी की तिथी आदी पर किया जाना वाले श्राद को पारवन श्राद कहते हैं, ऐसी ही संपिडन श्राद, गोष्टी श्राद, शुद्ध यर्थ श्राद, कमाग, करमाग श्राद, यथार्थ श्राद, पुष्ट यर्थ श्राद और इस तरह के कई तरह के श्राद माननेता आए है तो अगर हम ये कहें कि आप कहेंगे कि ये तो आप नौलिज देरे इसके बाद क्या मतलब हम कैसे करें तो देखिए ये तो हुई सारी बाती है आपको भी मालूम है कि गया बहुत अच्छी जगह है विश्णु पद एक मंदिर है वहाँ भी आप जाकर बगव अपना उबले वे चावल ले लीजे चावलों को इतना सौफ्ट उबा लीजे मतलब पासमती राइस को अम बिल्कुल खिला खिला करते न वैसा नहीं चिपके चिपके होने चावल उबले चावल हो एक कटोरी उबला चावल डेली ले लीजे केले का पत्ता नीचे रख भणले चावल वो उस में रग दिया ठोडर और उसमें एक शमच दही रग दियी एक शमच घी डाल दिया और पर अच्छा ए पर बहोंत ज्याद Kommar डालें एक चुटकी काला तिल डाल दें ताकि कोवे वगरा खालें अब आप ये पूचेंगे कि कवग डालें तो सबसे वैसे तो रोजी करें तो बहुत अच्छा है लेकिन जो 25 सितंबर है न 25 सेप्टेंबर जो कि भरनी नक्षत्र के अंतरगत आता है और ये आ रहा है सबसे अच्छा है और दिन नहीं कर पाएं तो या तिथी याद नहीं है तो कई बार माता पिता से इतना दूर रहते हैं कि कुछ कॉंटेक्ट ही नहीं रहता कब जी है कब मरे द्यानी नहीं रहता है तो अगर ऐसा कुछ है तो पितर पक्ष में भरनी नक्षत्र आने पर जो ये महा भरनी नक्षत्र बन जाता है तो ये द आपको दक्षन जिशा की तरफ तिल के तेल की जला देना है या लो जला देनी है, यनि कि पित्रपक्ष जो है दोपएर के टाईम में माना जाता है, सुबा-सुबा-सुबा नहीं कर देना, चावल-सुबा उपाल के रख सकते हैं, जैसे जासी सुवी दा हो, पूजन जो करना वो करना है आपको साड़े ग्यारह याद बारा बजे से दोपहर के बारा से तीन के बीच में कभी ये जल अरपन, तरपन कर सकते, ठीक है? पितर पक्ष के लिए दोपहर, बारा से तीन के बीच एक बार फिर पिर से रिपीट कर देती हूं दक्षन दिशा की तरफ यहने की साउत की तरफ तिल के तेल का दिपक सेसमी ओइल सोते हैं वो और उसको दीब जला देना है उसका दक्षन दिशा की तरफ ही आपने लॉव रखनी है ठीके और पूरुव दिशा की तरफ नहीं करने है क्योंकि पित्रों के लिए पुरूर दिशा नहीं होती है दक्षिन दिशा होती है वहां रखना है और पूजन कर देना है अपना नाम ले लेना है संकल्प ले लेना है अपना नाम मतलब संकल्प में क्या क्या आ जाता है आपका नाम, आपकी पिता का नाम आपके गोतर का नाम और जो भी आपकी इच्छा है वो आप बोल सकते हैं और पित्रों के लिए एक केले का पत्ता ले ले छोटा सा उसमें उबले चावल थोड़ी सी दई थोड़ा घी और काला तिल अप्शनल है अगर डाल सकें तो अच्छी बात है वो उसमें छड़के चत पर रखाएं और ये डेट बताएए मैंने 25 सेप्टेंबर जो की भरणी नक्षत्र है जो की महा भरणी नक्षत्र भी कहलाता है अब अगर मानलिजे आपने ये वीडियो लेट सुना 25 सेप्टेंबर चली गई तो क्या करेंगे 25 सेप्टेंबर को मिस कर गई तो 30 सेप्टेंबर बिल्कुल अच्छा दिन आ रहा है मानलिजे मतलब मैं ये उनके लिए बतारी हूँ वैसे अगर आप रोज कर सके हैं भारत में रहते हैं फिर तो अच्छी बात है बाहर रहते हैं बहुत सरे काम हैं बिजी हैं टेली 15-16 दिन नहीं कर सकते हैं तो 30 सेप्टेंबर यानि कि 30 सेप्टेंबर जो की नवमी का दिन आ जाता है वो बहुत अच्छा दिन है नो नमबर आ जाता है नो नमबर नियू बिगनिंग का साइन है एक साइकल खतम होने का साइन है यानि कि पितर पक्षक को भी श्राद श्रद्धा पूरवक आप उनको दान कर देते हैं कववा वगरे जो है जो क्रो हैं वो आपका इस चीज को ग्रहन कर लेते हैं क्रो को महा भारत में पित्रों से related माना गया है और क्या कर सकते हैं यही चीज़े कर सकते हैं जैसे कि आपने 25 सेप्टेंबर डेट चली गई न तो 30 सितंबर को यही सारी चीज़े करनी है दक्षिन दिशा की तरफ और जो मैंने बोला छत में रख कराना है वो सारा उसी तरह से संकरप लेक करना है बस हो गया गया नहीं इसमें दान दक्षना भी तो करनी होती है बिना दान की यह कोई भी पूजा संपन नहीं होती इसलिए पूजा में पैसे लगते हैं दान तो उसमें करना ही पड़ता है पंडी जी को दान जाता है जो पूजा करता है उसको दान जाता है उसकी मे पक्ष को समझते हैं तो आप उन्हें कोई umbrella, slipper, फल, फूल, मिठाई, sweets जो भी दे सके हैं, fruits वगरा वो आप दे सकते हैं, भारत में रहते हैं तो सभी acceptable है, कुछ भी कोई भी किसी को भी देते हैं, तो वो accept कर लेते हैं, फॉरम में थोड़ा सा मुश्केल होती है, लेकिन पहल होते हैं, ऐसा नहीं है, कि वहां नहीं होते हैं, दिखता हैं इस तरह से, channels वगरा में, तो वहां पर आप black चत्री दे सकते हैं, या चत्री कैसी भी हो, बट एक shed होती है न, एक तरह से, उनको बचाने की, तो ये इन से, पित्र पक्ष से related हैं, ये चीज़ें, एक सर के उपर चत्री हो गई, चपल पैर के नीची हो गई, तो इन सब का meaning है, यूई नहीं बोला जाता कि चत्री दे दो या चपल दे दो, ठीके न, इन सब का meaning है, और फल, मिठाई, या कपड़े, जो भी आप दान देना चाहें, वो आप दे सकते हैं, तो thank you so much मेरी वीडियो को देखने सुनने के लिए, I think आपको पूरी अच्छी तरीकी से समझ आ गया होगा, तो जरूर करें दान दक्षिना, अपने माता पिता की संतुष्टी के लिए, या फिर माता पिता भी हैं, और दादा जी हैं, और उनकी संतुष्टी के लिए, उनकी, उनको श्राद्ध, श्रद्धा पूरवक, उनको रिस्पेक्ट करने के लिए, ग्रैटिटूट में आने के लिए, या फिर यूं कहें कि अपने DNA क्लिंजिन के लिए ये करना बहुत ज़रूरी है, तन्यवाद